सात है, एक समकोण त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएँ कर्ण के अतिरिक्त यानी कि कर्ण को छोड़कर चार सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर लंबाई की हो। फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएँ दिए हुए त्रिभुज की संगत भुजाओं की पाँच बटा तीन गुनी हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि चार सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींच लेते हैं। ठीक है, इस प्रकार से देखिए यहाँ पे इसको रखेंगे और चार सेंटीमीटर लंबा एक रेखा खींचेंगे। ठीक है, यहाँ से इस तरीके से ये हो गया। इसका नाम देते हैं बी और इधर नाम देते हैं सी। इसके बाद क्या रहा है कि समकोण त्रिभुज हो। ठीक है, तो बी पे हमें क्या करना होगा, समकोण त्रिभुज बनाना होगा। तो इसके लिए इसको यहाँ पे रखेंगे, ठीक है, और इस तरीके से समकोण त्रिभुज बनाना है। ये हो गया, ठीक है। फिर यहाँ रखना है और पहला कट, इसके बाद में यहाँ रख के दूसरा कट, ठीक है, और फिर इस तरीके से करना होगा आपको यहाँ से। ओके, इसके बाद क्या करना है, यहाँ से एक लाइन खींच देना है। ठीक है, ये जो कोण हो जाएगा ये हो जाएगा नब्बे डिग्री का। ठीक है, और ये जो भुजा था बी सी, ये क्या था, चार सेंटीमीटर। ओके, इसके बाद क्या रहा है कि तीन सेंटीमीटर लंबाई की हो। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तीन सेंटीमीटर का एक चाप काटना होगा। ठीक है, तो आइए काट लेते हैं इस तरीके से। यहाँ पे इसको रखेंगे, ठीक है, और ये नाप लिया हमने तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे इसको रख के तीन सेंटीमीटर पे चाप काटेंगे। ठीक है, इसका नाम ए दे देते हैं। ठीक है, और ए से सी को मिला देते हैं। ये हमने ए से सी को मिला दिया। ओके, इसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है कि फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएँ दिए हुए त्रिभुज की संगत भुजाओं की पाँच बटा तीन गुनी हो। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना होगा, देखिए इसके लिए हमें यहाँ से एक न्यून कोण खींचना होगा। आप किसी भी टाइप का न्यून कोण खींच सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया न्यून कोण। ठीक है, इसका नाम देते हैं एक्स। ओके, अब ये जो रेखा मेरे पास है बी एक्स, इस पर पाँच बराबर चाप खींचना है। कितने बराबर, सबसे बड़ा पाँच है। ठीक है, तो पाँच बराबर चाप खींचेंगे, इसको यहाँ रखेंगे। ठीक है, थोड़ा छोटा कर लिए हैं। ठीक है, एक दो तीन चार और ये हो जाएगा पाँच। ठीक है, इसके बाद इसका नाम दे देते हैं ए बी है, तो ए हो जाएगा बी वन, ए हो जाएगा बी टू, ए हो जाएगा बी थ्री, ए हो जाएगा बी फोर और ए हो जाएगा बी फाइव। ठीक है, अब आपको क्या करना है, देखिए नीचे वाले से सबसे पहले मिला देते हैं। ठीक है, नीचे क्या है, तीन है। ठीक है, तो ये तीन, बी तीन से सी को मिला देते हैं।
बी थ्री से सी को मिला दिया, ठीक है, इस तरीके से। इसके बाद क्या करना है, बी थ्री सी के समांतर बी पाँच से एक रेखा खींचना है, ठीक है। इसके लिए क्या करना होगा, बी सी को थोड़ा सा आगे बढ़ाना होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ा देते हैं, इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है, इस तरीके से, ओके। इसके बाद क्या करना है, देखिए इसके बाद बी थ्री पे हमें इस पॉइंट को रखना है और एक चाप खींचना है इस तरीके से, खींच लिया। इसी प्रकार से बी पाँच पे रखना है और एक चाप खींचना है। इसके बाद क्या करना होता है, इसका लंबाई नापना होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसका लंबाई नाप लिया, इतना है, है ना। तो यहाँ पे इसको रखना है, ठीक है। हमें बी थ्री और बी फोर से मतलब नहीं है, हमें इस चाप के इस नोक से मतलब है, ओके। चलिए यहाँ से हमने एक चाप काट लिया और इस पॉइंट से और इस पॉइंट से होते हुए एक रेखा खींचेंगे, ठीक है। ये जो रेखा होगा, ये रेखा बी थ्री सी के समांतर होगा, इस तरीके से हमने यहाँ खींच दिया, ओके। अब क्या करना है, चलिए इसका नाम देते हैं डी, ठीक है। अब डी बिंदु से एक समांतर रेखा खींचना है ए सी के, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होगा, जैसे हमने यहाँ खींचा है उसी प्रकार से यहाँ भी खींचेंगे, ठीक है। थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं, ये हो गया, यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। और इस तरीके से अब देखिए इसको नापना है कि कितना होता है। देखिए ये इतना है, है ना। तो यहाँ पे इसको रखेंगे और एक कट लगाएंगे, ठीक है। इसके बाद इस पॉइंट से और इस बिंदु से होते हुए एक रेखा खींचेंगे, ठीक है, ओके। चलिए इसका नाम देते हैं ई, ठीक है। और ये जो रेखा था ये था तीन सेंटीमीटर का, ठीक है। तो लिख देते हैं तीन सेंटीमीटर का, ठीक है, ओके। अब हमारा रचना बनके तैयार हो चुका है। अब हमें रचना के चरण लिखना है, ठीक है। तो आइए लिख लेते हैं। देखिए रचना के चरण में क्या होता है कि जैसे जैसे हमने इसको बनाया है वैसे वैसे लिखना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि बी सी चार सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा, ठीक है। तो लिख लेंगे रचना के चरण नंबर एक। सबसे पहले हमने क्या किया कि बी सी चार सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा, ठीक है। लिखेंगे बी सी बराबर चार सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचा, ठीक है। नंबर दो, बी पर क्या बनाया, नब्बे डिग्री का कोण बनाया, ठीक है। तो लिखेंगे बी पर नब्बे डिग्री का कोण बनाया, कोण बनाया, ठीक है। नंबर तीन, देखिए बी से हमने क्या किया कि बी ए एक चाप तीन सेंटीमीटर का खींचा, ठीक है। तो लिखेंगे बी से बी ए बराबर तीन सेंटीमीटर का चाप खींचा, तथा ए से सी को मिलाया, ए से सी को मिलाया, ठीक है। इस प्रकार हमारा त्रिभुज तैयार हो गया था, ठीक है। अब हमने क्या किया था, देखिए बी एक्स एक रेखाखंड खींचा, ठीक है, जहाँ पे क्या होता है कि सी बी एक्स एक न्यून कोण बना रहा है, ठीक है। तो लिखेंगे नंबर चार, बी से बी एक्स एक रेखाखंड खींचा जहाँ देखिए सी बी एक्स, ठीक है, तो कोण सी बी एक्स क्या है, न्यून कोण है, न्यून कोण है, ठीक है। इसके बाद हमने नंबर पाँच बी एक्स पर पाँच बराबर चाप लगाया, ठीक है। तो लिखेंगे बी एक्स पर पाँच बराबर चाप लगाया, ठीक है। इसके बाद क्या किया, बी थ्री से सी को मिला दिया, तो लिखेंगे नंबर छः बी थ्री से सी को मिलाया, ठीक है। नंबर सात बी थ्री सी के समांतर बी पाँच डी खींचा, तो लिखेंगे बी थ्री सी समांतर बी पाँच डी खींचा, डी खींचा, ठीक है। नंबर आठ देखिए, इसके बाद हमने डी बिंदु पर ए सी के समांतर डी ई खींचा, तो लिखेंगे डी बिंदु पर ए सी समांतर डी ई खींचा, ठीक है। इस प्रकार क्या होता है कि हमारा रचना के चरण कंप्लीट होता है। अब हमें लिखना है औचित्य, ठीक है। तो लिखेंगे औचित्य, देखिए डी ई समांतर है ए सी के, ठीक है, डी ई समांतर है ए सी के, इसलिए त्रिभुज ई बी डी समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी के, ठीक है। तो लिखेंगे चूंकि डी ई समांतर हैं किसके, ए सी के, ठीक है, इसलिए त्रिभुज E B D, E B D समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी के, ठीक है। अर्थात देखिए बी ई बटा बी ए बराबर हो जाएगा बी डी बटा बी सी, बी डी बटा बी सी बराबर डी ई बटा ए सी, डी ई बटा ए सी बराबर क्या हो जाएगा, कितना गुनी था, पाँच बटा तीन गुनी था, ठीक है। तो लिखेंगे पाँच बटा तीन गुनी, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो अनलॉक स्टडी के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।